हेलो स्टूडेंट्स, तो इस लेक्चर में हम कवर करेंगे Male Reproductive System को, जिसके थ्रू एक मेल स्पर्म्स यानी कि मेल गैमीट्स बनाता है और इन मेल गैमीट्स को वो फीमेल जेनिटल ट्रैक्ट तक पहुंचाने का काम करता है। तो इस Male Reproductive System के अंदर डिफरेंट पार्ट्स या बोले कि इसके डिफरेंट इसमें ऑर्गन्स आते हैं, जैसे इंक्लूड्स सबसे पहले आता है Testes. Testes कितनी होती हैं Male Reproductive System में? एक पेयर, यानी कि टोटल दो Testes यहाँ पर मिलती है। दूसरे नंबर पे आती हैं Accessory ducts. देखिए Testes जो हैं वो स्पर्म बनाती हैं और स्पर्म को अपने सही जगह तक लेके जाने का जो काम करती है, जो ट्यूब बनाती है, जो पाथ बनाती है, वो Accessory ducts करती है। नंबर थ्री पे आ जाती है Accessory glands. जो स्पर्म है, स्पर्म खाली ट्रैवल नहीं करते, उसके साथ में कुछ फ्लूइड भी होता है जो उसको न्यूट्रिशन और साथ में एक तरह से मूवमेंट के लिए मीडियम प्रोवाइड करता है, वो ग्लैंड्स प्रोवाइड करती है, उस फ्लूइड को ग्लैंड निकालती है, वो बनाती है। और नंबर फोर है हमारी External Genitalia, जो हमें बाहर से मेल बॉडी के अंदर दिखाई देती है और ये जो है फीमेल तक जो है मेल गैमीट तक पहुंचाने का काम करती है, मेल से फीमेल तक मेल गैमीट को पहुंचाने का काम करेगी। तो हमने देखा कि Male Reproductive System में ये चार मेन चीज़ें हमारी आती हैं और ये Male Reproductive System या कहें कि ये चारों चीज़ें हमारी कहाँ पर लोकेटेड हैं? लोकेटेड इन पेल्विस रीजन या पेल्विस एरिया, पेल्विक एरिया भी आप कह सकते हैं। अब ये पेल्विस एरिया कहाँ पर है? पेल्विस एरिया अपना जो है, जो एब्डोमेन है उससे नीचे और थाइस से ऊपर का एरिया है, यानी कि हम कह सकते हैं कि ये इस तरीके से जैसे लोअर एब्डोमेन हमारा हो गया यहाँ से और ये यहाँ से जो है ये थाइज हमारी शुरू होती है, तो ये जो हिप्स वाला एरिया आप कह सकते हैं, तो ये वाला जो एरिया है यहाँ पर क्या है, ये हमारा क्या है, ये पेल्विक एरिया है, ये पेल्विस एरिया है जहाँ हिप्स वाला एरिया, यहाँ पर हमारा Male Reproductive System यहाँ पर पूरी तरह से लोकेटेड रहता है। अब एक एक करके इन सभी को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं Testes. तो पहले नंबर पे आती है Testes. देखिए जो लिखा हुआ है T E S T E S, तो Testes ये प्लूरल है और सिंगुलर अगर बात करते हैं T E S T I S, एक सिंगल की बात करते हैं Testes तो हमारा ये लिखा जाएगा, और जो टोटल हमारी दो Testes होती है, एक पेयर है, उसके लिए जब हम लिखते हैं तो प्लूरल जो आएगा T E S T E S आता है। तो देखिए नंबर में टोटल कितनी होती है, दो होती है, इसलिए हम क्या लिखते हैं, एक पेयर Testes का ह्यूमन के अंदर पाया जाता है। शेप जो है इसकी ओवल होती है, अंडे के जैसी, ठीक है, ओवल शेप है, जिसमें जो साइज है इसका, जो लेंथ होती है वो कितनी है, वो फोर टू फाइव सेंटीमीटर है, और जो विड्थ होती है, जो चौड़ाई है इसकी, वो दो से तीन सेंटीमीटर विड्थ इसकी पाई जाती है। लोकेशन की बात करते हैं तो लोकेशन कहाँ होती है, ये एब्डोमेन कैविटी से बाहर, आउटसाइड the Abdomen cavity. अभी एब्डोमेन कैविटी क्या है? देखिए जो हमारा चेस्ट रीजन है, जो रिब्स हैं, इससे नीचे का जो पूरा जहाँ पे आपके इंटेस्टाइन वगैरह पूरी आती है, ये पूरा पूरा जो एरिया है ये हमारा एब्डोमेन रीजन कहलाता है। इस एब्डोमेन कैविटी जो लोअर एब्डोमेन है, ठीक है, तो एब्डोमेन कैविटी से बाहर एक सैक लाइक स्ट्रक्चर, एक पाउच जैसा स्ट्रक्चर पाया जाता है between both the thighs and below the lower abdomen. क्या पाया जाता है? Outside the abdomen cavity in scrotal sac या इन Scrotum. Scrotum क्या है? ये पाउच लाइक स्ट्रक्चर है, पाउच लाइक स्ट्रक्चर है। कहाँ पाया जाता है? Below the abdomen cavity between both the thighs, दोनों थाइज के बीच में, जैसे लोअर एब्डोमेन, ठीक, और यहाँ से हम बनाते हैं जो थाइज है, तो ये यहाँ पर जो है थाइज के बीच में, जो है दोनों थाइज के बीच में हैंगिंग पोजीशन में रहता है। इस Scrotum के अंदर ही हमारी दोनों Testes रहती है। अब बात ये आती है कि आउट एब्डोमेन कैविटी के बाहर ही क्यों रहता है? एब्डोमेन कैविटी के अंदर रखते तो ज़्यादा प्रोटेक्टिव रहता नेचर में, प्रोटेक्शन ज़्यादा मिलती, लेकिन इसका एक रीज़न है। पहले क्या लिखा कि भाई क्यों ये बाहर सिचुएटेड है, वाई Testes और scrotum situated outside the abdominal cavity. तो देखिए स्पर्म फॉर्मेशन के लिए जो बॉडी का नॉर्मल टेम्परेचर है हमारी वो कितना है? लगभग 37, जो हमारी बॉडी है वो 37 डिग्री सी पे प्रॉपर काम करती है। नॉर्मल जो टेम्परेचर है सेल्सियस में इतना है, लेकिन स्पर्म फॉर्मेशन इतने हाई टेम्परेचर पे सही तरीके से नहीं हो पाती। तो इसके लिए बॉडी को क्या चाहिए, इसमें थोड़ा सा अगर 2 से 2.5 डिग्री सेल्सियस अगर थोड़ा कम हो जाए, यानी 34 35 के आसपास हो जाए, तो स्पर्म फॉर्मेशन अच्छे से हो सकती है। बस यही कम टेम्परेचर प्रोवाइड कराना है तो Scrotum क्या करती है हमारी, Scrotum बाहर प्रेजेंट रहती है, जिसकी वजह से Testes को थोड़ा सा कम टेम्परेचर मिल सके, जिससे वो प्रॉपर जो है स्पर्म फॉर्मेशन कर सके। इसलिए हम कहते हैं कि scrotum provide the lower temperature to the testes as compare to the body. कितना कम हो सकता है? 2 से 2.5 डिग्री सेल्सियस जो है कम प्रोवाइड करती है, इससे अच्छे से हो सके, स्पर्म प्रोडक्शन हो सके। एक तो ये बात है, प्लस साथ में क्या है कि Scrotum हमारा टेम्परेचर मेंटेनेंस में एक दूसरे तरीके से भी हेल्प करती है। Scrotum के अंदर की तरफ एक मसल होती है जिसको बोलते हैं डार्टोज मसल, इसकी वजह से भी टेम्परेचर का रेगुलेशन करती है। ये डार्टोज मसल क्या करती है, जो समर के अंदर, इन समर गर्मियों में क्या हो जाती है, ये रिलैक्स कर जाती है, रिलैक्स करती है, जिसकी वजह से जो Testes हैं, जो Scrotum, जो Scrotum है, Scrotum क्या करता है, रिलैक्स हो जाता है और बॉडी से दूर आ जाते हैं गर्मियों में। तो बॉडी से लोअर एब्डोमेन से क्या दूर हो जाएंगे, हैंगिंग पोजीशन में ज़्यादा रहेंगे, जिसकी वजह से बॉडी की जो हीट है उसको नहीं मिल पाएगी और वो टेम्परेचर थोड़ा सा और अपना कम करने की में हेल्प मिलती है। और जो विंटर में, सर्दियों में पहले से टेम्परेचर कम है तो ये कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, कॉन्ट्रैक्ट कर जाती है, सिकुड़ जाती है, जिसकी वजह से जो Scrotum है वो बॉडी के पास पहुंच जाता है, उससे हीट लेता है, जिससे टेम्परेचर का रेगुलेशन यहाँ पर अच्छे से होता है। तो इस वजह से हम बोलते हैं, ठीक है। अब बात यह है कि जो हमारा जो फॉर्मेशन है Testes का, क्या ये इस जब बनती है, बच्चा जब माँ के पेट में होता है तभी Testes बनने लगती है। अब क्वेश्चन ये आता है क्या वो Scrotum के अंदर आती, अंदर ही बनती है या कहीं और बनती है? तो आंसर क्या है कि इंट्रायूट्रिन लाइफ, यानी कि जब बच्चा, एक लड़का, छोटा सा बच्चा जब माँ के पेट में होता है तो उस टाइम पर जो Testes है वो लोअर एब्डोमेन के अंदर बनती है उसके, यानी कि जो बच्चे का जो लोअर एब्डोमेन है, जो एरिया है, उस एरिया के अंदर, एब्डोमेन एरिया के अंदर बनती है। और बनने के बाद जब बच्चे का जन्म होने वाला होता है, at the time of birth they descend into the scrotum, यानी कि जन्म होने के टाइम पर वो जो Scrotum है, जैसे लोअर एब्डोमेन में बना, लेकिन जन्म होने के टाइम पर क्या होता है कि जैसे यहाँ पे हमने बनाया ये क्या है, Scrotum है, और यहाँ पर लोअर एब्डोमेन में Testes बनी, तो एक कैनाल होती है, कैनाल बोले तो एक पाइप, रास्ता है एक तरह से, तो उस कैनाल के थ्रू होते हुए टेस्टी डिसेंट होके Scrotum में आ जाती है। इन कैनाल को हम क्या बोलते हैं, इंग्विनल कैनाल बोलते हैं, इंग्विनल कैनाल इनको कहते हैं। इनके थ्रू ये यहाँ पे आ जाती है और जन्म होने के बाद में ये कैनाल क्या हो जाती है, ये बंद हो जाती है। इसका मतलब जो Testes है वो Scrotum के अंदर ही आती है, बनती इंट्रायूट्रिन लाइफ में लोअर एब्डोमेन में है, लेकिन आ जाती है बाद में स्टमक Scrotum के अंदर। अब कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि जन्म के बाद में इंग्विनल कैनाल तो बंद हो जाती है वैसे, लेकिन किसी केस में अगर खुली रह जाए या कट फट जाए तो जिसकी वजह से क्या होगा कि इस एरिया में हमारी इंटेस्टाइन रहती है, लार्ज इंटेस्टाइन, तो हल्की सी उनका लूप खिसक के इन कैनाल के थ्रू कहाँ जाएगा, Scrotum में आता है, Scrotum हो जाते हैं बड़े बड़े, चलने फिरने में दिक्कत होती है। इस बीमारी को क्या बोलते हैं हम, इंग्विनल हर्निया कहते हैं। आपने हर्निया टर्म सुना होगा, तो इंग्विनल हर्निया इसको कहते हैं। तो ये था हमारा नॉर्मल Testes के बारे में। अभी बात करते हैं Testes का स्ट्रक्चर कैसा है। देखिए Testes का जब सेक्शन कट करके देखते हैं तो प्रॉपर स्ट्रक्चर के लिए तो उसमें हमें क्या दिखाई देता है, कुछ एक तो Testes के ऊपर एक डेंस कवरिंग होती है, ये एक घनी कवरिंग होती है। वैसे तो हम देखो Testes जब कट करते हैं हमें तीन कवरिंग Testes के ऊपर दिखती है। सबसे पहले ट्यूनिका वेजाइनलिस, दूसरी डेंस कवरिंग होती है जिसको ट्यूनिका एल्बुजीनिया के बोलते हैं, और तीसरी होती है ट्यूनिका वैस्कुलोसा। यहाँ पर हम एक की बात कर रहे हैं, ये वाली होगी हमारी ट्यूनिक, ये डेंस कवरिंग है Testes के ऊपर, जो कि एनसीईआरटी में लिखा है कवर्ड बाय डेंस कवरिंग, तो ये रही डेंस कवरिंग।
ठीक, ज़्यादा फालतू इस लफड़े में नहीं पड़ना, सीधा जो दिया है उसके अकॉर्डिंग हम चलते हैं। तो ये रही डेंस कवरिंग। उसके बाद देखते हैं कि Testes के अंदर जो है लगभग अगर देखा जाए तो 250 के आसपास इस तरह से कंपार्टमेंट पाए जाते हैं। ऐसे कंपार्टमेंट्स हैं, इस तरह से मैं बना रहा हूँ इनको, ये इस तरह से कंपार्टमेंट, ठीक है। आप कैसे और तरीके से अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीके से बना के दिखाते हैं, मैं ऐसे बनाती हूँ। 250 के आसपास क्या होते हैं, 250 अप्रोक्सीमेट 250 कंपार्टमेंट्स यहाँ पर पाए जाते हैं। इन कंपार्टमेंट्स को कहते हैं testicular lobules, testicular lobules इनको कहते हैं, ठीक है। अभी जो testicular lobules हैं लगभग कितने, 250 के आसपास। इन 250 के आसपास में क्या हाईली कोइल्ड, हाईली कोइल्ड इस तरीके से हम कहें तो इसको थोड़ा सा मोटा करके बनाता हूँ जिससे समझने में हेल्प मिले। देखिए जैसे मैं बोलता हूँ कि ये रहे, आप इसको ऐसे मान लीजिए हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर यहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। इसमें सब में इन हाईली कोइल्ड स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, seminiferous tube, seminiferous tubules इनको कहते हैं। ये कितने होते हैं, ये एक में, एक टेस्टिकुलर लॉब्यूल में एक, दो या तीन हो सकते हैं, तो लिखते हैं एक से तीन यहाँ पर होते हैं। अब इन seminiferous tubules के अंदर हम देखते हैं ध्यान से, तो ये मैं यहाँ पे एक बनाता हूँ, इसमें ये एक बनाता हूँ, ठीक, seminiferous tubule. Seminiferous tubule के अंदर हमें दो टाइप की सेल्स मिलती है। एक तो ऐसे आ, मैंने राउंड में बना दी डार्क करके इस तरह से, और एक मिलती है कॉलम के जैसे लंबी सेल, कॉलम के जैसे लंबी सेल। तो ये जो राउंड में मैंने बनाई है, ये एक सेल मिलती है यहाँ पर seminiferous ट्यूबुल के अंदर अपनी male germ cell, male germ cell या स्पर्म मदर सेल कह सकते हैं, या फिर बोलते हैं इसको Spermatogonia इनको कहते हैं, जो कि डिप्लॉयड होती है नेचर में, यानी कि 46 क्रोमोसोम इसके अंदर होंगे, जो कि क्या करती हैं बाद में मियोसिस करके, मियोसिस करके क्या बनाती हैं, हैप्लॉइड स्पर्म्स बनाती हैं, स्पर्म्स बनाती हैं हैप्लॉइड एन इक्वल टू 23 क्रोमोसोम्स के साथ। दूसरी यहाँ पर सेल मिलती है, ये कॉलमनर सेल्स हैं, इनको बोलते हैं Sertoli cell, Sertoli cells कहते हैं इनको, या फिर इनको Nurse सेल भी कहते हैं, कह सकते हैं Nurse cells. ये क्या करती हैं, ये जो male germ cell से जो स्पर्म बनता है इनको क्या करती है, नरिशमेंट प्रोवाइड करती हैं, provide nourishment, nourishment to the germ cells. इसके अलावा और भी इनका काम है, जैसे और काम क्या है इनका, ये Sertoli cell इसके साथ में क्या करती हैं, ये ब्लड Testes बैरियर बनाती हैं, ब्लड Testes बैरियर ये बनाती है। मतलब क्या है इसका, देखिए हमारी बॉडी में सभी सेल्स कैसी होती है, डिप्लॉयड है, लेकिन हमारे जो स्पर्म है वो कैसे हैं, वो हैप्लॉइड है। अब हमारी सेल क्या करेगी, इम्यूनोलॉजी वाले जो सेल्स हैं जो हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है, वो क्या सोचेंगे कि भाई इसको मारो, ये दूसरी सेल है, तो इसके बीच में जो एक बैरियर प्रोवाइड करेगी कि नहीं इनको नहीं मारना है, बीच में इनको एक दीवार के साथ में सामने अपने इसके बचाने के लिए सामने जो खड़ी होती है वो Nurse cells यानी कि Sertoli cells प्रोवाइड खड़ी होती है, जिससे कि हैप्लॉइड सेल्स को बचाया जा सके, क्योंकि बॉडी में सारी सेल कैसी है, डिप्लॉइड, तो हमारी इम्यूनिटी वाली सेल समझती है कि ये फॉरेन है, कुछ एंटीजन है, इसको मारो, ठीक है, उसको बचाती है। तो ये बोलते हैं ब्लड Testes बैरियर। इसके अलावा और भी काम है, जैसे इनहिबिन हार्मोन प्रोड्यूस करना होता है, इनहिबिन जो एक हार्मोन है उसको प्रोवाइड प्रोड्यूस करती हैं। इनहिबिन क्या करते हैं, जब जब प्रॉपर अमाउंट में स्पर्म बन जाते हैं तो स्पर्म बनने की प्रोसेस को रोका जाता है, तो ये काम भी ये करती है, ठीक है। अब ये वाला जो ये हो गया इसके अंदर, अब इसके बाहर का जो स्पेस है ये वाला, ये स्पेस कहाँ है, ये स्पेस टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर है, लेकिन seminiferous ट्यूबुल के बाहर है, यानी कि ये वाला जो स्पेस है, यहाँ पे देखें तो ये वाला स्पेस है, इस स्पेस को जो seminiferous ट्यूबुल के बाहर है और इसके टेस्टिकुलर लोब्यूल के अंदर है, तो इस स्पेस को हम क्या कहते हैं, इस स्पेस को बोलते हैं इंटरस्टिशियल, इंटरस्टिशियल स्पेस इसको बोलते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, इस स्पेस में भी कुछ स्पेशल टाइप की सेल्स यहाँ पर हमें मिलती हैं। जैसे एक टाइप की सेल यहाँ पर मिलेगी हमें जिसको बोलते हैं इंटरस्टिशियल सेल स्पेस है, तो इंटरस्टिशियल इंटरस्टिशियल सेल यहाँ मिलेगी, जिसको हम leydig cell भी बोलते हैं, leydig cell भी कहते हैं। Leydig cell क्या करती है, ये एंड्रोजन हार्मोन रिलीज करती है। एंड्रोजन क्या है, एंड्रोजन का मतलब है जो मेल सेक्स हार्मोन है उसके ग्रुप को हम क्या बोलते हैं, एंड्रोजन बोलते हैं। उसमें जो सबसे मेन है वो टेस्टोस्टेरोन है, तो वो रिलीज करती है, वो रिलीज करती है, रिलीज करने के बाद में वो हार्मोन जैसे यहाँ पर रिलीज हुआ और वो जो है डिफ्यूज होके कहाँ चला जाता है, अंदर seminiferous ट्यूबुल के अंदर, जो जाकर वहां पर क्या करेगा, स्पर्म फॉर्मेशन की प्रोसेस को स्टिमुलेट करता है। साथ में सेकेंडरी सेक्सुअल करेक्टर्स जो हैं बॉडी के अंदर मेल में, उनको भी ये शुरुआत करता है उनकी, ठीक है। उसके बाद में देखते हैं ये रहा हमारा, ठीक है। साथ में जो है इस स्पेस में हमने क्या, एक तो कहा कि इंटर leydig cell पाई जाती हैं, साथ साथ में इसी सेल्स में इम्यूनो कॉम्पिटेंट सेल्स भी मिलती हैं, इम्यूनो कंपिटेंट सेल, यानी कि जो इम्यूनिटी प्रोवाइड कराएंगी वो सेल्स हैं, साथ में हमारी ब्लड वेस्ट ब्लड सेल्स हैं कुछ, वो भी यहाँ पर मिलती है हमें, ठीक है। अब इतना हुआ ये सब। अब देखते हैं कि यहाँ से आगे की बात करते हैं तो स्ट्रक्चर में हमें और क्या दिखाई देता है। मैं यहाँ से इसको, चलिए बाद में मिटाएंगे इसको। तो यहाँ से ये जो seminiferous ट्यूबुल है, ये सारे आपस में डक्ट्स, ये सारे आपस में क्या करते हैं, सारे आपस में आके कनेक्ट होते हैं। जिस एरिया में ये कनेक्ट होते हैं उस पूरे पूरे नेटवर्क को जहाँ पर ये कनेक्ट होते हैं आके, उस डक्ट को इस पूरे, जैसे मान लीजिए छोटे छोटे जो हैं रास्ते हैं, वो छोटे छोटे रास्ते आगे गाँव में मेन हाईवे में कनेक्ट हो जाते हैं। ऐसे ही वो मेन हाईवे जो है यहाँ पर उसको बोलते हैं Rete testis, Rete testis इसको कहते हैं। तो यहाँ पर आके कनेक्ट हो गए, तो ये ऐसी डक्ट है। उसके बाद में जो ये अपना Rete testis है आगे की तरफ ये जाएगी, तो देखिए आगे देखते हैं, तो यहाँ से जो ये Rete testis है, अभी ये बहुत सारी कुछ ब्रांचेस यहाँ से निकलेंगी ऐसे, इनको हम बोलते हैं vasa efferentia, vasa efferentia, ठीक है। अब ये vasa efferentia यहाँ से बहुत ज़्यादा हाईली कॉइल्ड होने के बाद में इस तरीके से इस Testes के ऊपर ही क्या करती है, एक तरह से लूप सा बना के रखती है, हाईली कॉइल्ड स्ट्रक्चर इस तरीके से। इसमें ऊपर का जो पोर्शन ज़्यादा कॉइल्ड रहता है, बीच का थोड़ा कम और लास्ट का सबसे कम कॉइल्ड रहता है। तो ये जो पूरा पूरा स्ट्रक्चर है इसको बोलते हैं हम epididymis, epididymis इसको कहते हैं, ठीक है। इसमें भी इसके तीन पार्ट होते हैं। ऊपर का जो हाईली कॉइल्ड पार्ट है ये होता है इसका कापुट, यानी कापुट epididymis, ठीक है। ये क्या है, सबसे highly coiled part, highly coiled portion of epididymis, ठीक। बीच वाला जो epididymis का जो बीच वाला पोर्शन है इसको बोलते हैं कॉर्पस epididymis, ठीक है। और नीचे का जो लेस लीस्ट कॉइल्ड पोर्शन है, ये लीस्ट कॉइल्ड जो पोर्शन है इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं कोडा epididymis. कोडा का मतलब ही क्या होता है, टेल। यहाँ के बाद में, यहाँ के बाद में जो हमारी डक्ट है ये, ये निकल के, ये निकल के कहाँ जाती है, ये निकल के लोअर एब्डोमेन के अंदर जाती है, ठीक है। और किसका, किसके थ्रू जाती है, बताया था ना, इंग्यूनल कैनाल, उसमें से होती हुई जाती है। साथ में इसके हमारी नर्व्स, नर्व्स भी रहती हैं, ब्लड वेसल्स रहती हैं, यानी कि वेन्स और आर्टरीज, आर्टरीज और वेन्स वो भी रहती हैं। सब मिलके क्या बनाती हैं, spermati cord बनाती हैं। अभी एक सिंगल की बात करें तो ये क्या बन जाती है, Vas deferens बन जाती है, ठीक है। अब अकेली ये Testes से अकेली ये नहीं बाहर निकल रही, साथ में इसके क्या है और साथ में इसके वेन्स हैं, प्लस आर्टरीज हैं इसके साथ में, प्लस नर्व्स हैं इसके साथ में, ठीक है, प्लस लिम्फेटिक वेसल्स हैं इसके साथ में। ये सब मिला के क्या बनती है हमारी spermati cord बनती है, spermati cord बनती है, जिसमें सबसे मेन हम किसकी बात करते हैं, Vas deferens. तो ये होते हुए कहाँ जाती है हमारे लोअर एब्डोमेन में वापस चली जाती है और वहां पे जाके घूम घाम के फिर Urethra यानी Penis के थ्रू वो बाहर निकलती है, Urethra के थ्रू। तो ये था। तो इसके बाद में आगे चलते हुए क्या है, ये Urethra में जाएगी, इस तरह से चलता है। तो ये तो स्ट्रक्चर किसका था, Testes का, ठीक है। ये Testes हमने पढ़ी। अभी हमने देख तो लिया इसके अंदर कि भाई ये डक्ट्स वगैरह हैं साथ में, इसमें ग्लैंड भी आएंगी और External Genitalia आएगी। तो हमने देखा, तो ये Testes का स्ट्रक्चर था। साथ में अब हम यहाँ पे बात करते हैं Accessory ducts की, जो कि यहाँ पर हमने देखा, इसी को डिटेल में हम देखते हैं अभी। देखिए Accessory ducts जो क्या करती है, Testes में जो स्पर्म बना है उसको Urethra तक लेके जाना और Urethra से बाहर वो निकलेगा बॉडी से। तो हम इसलिए कहते हैं help accessory glands helps in transportation of sperm to the urethra and then outside the body. उस हम देखते हैं कि यहाँ पर male reproductive system में हमारे चार मेन टाइप की Accessory ducts हैं। Number one rete testis, number two vasa efferentia, number three and most important epididymis, number four vas deferens. देखिए Rete testis, जो हमने यहाँ पर Testes का हमने स्ट्रक्चर देखा कि यहाँ पर हम देखते हैं कि कंपार्टमेंट्स थे और यहाँ पर हमारे क्या थे, seminiferous tubule थे, ठीक है, सेमिनिफेरस ऐसे ट्यूबुल थे। तो ये seminiferous tubule आपस में कनेक्ट होते हैं आके जिस एरिया में या जिस डक्ट में, उस डक्ट को हम बोलते हैं Rete testis. तो इसलिए बोलते हैं seminiferous tubules opens into rete testis. दस से बीस Rete testis आपस में मिलती हैं इस तरीके से और आगे चल के क्या बनाती हैं, vasa efferentia बनाती है। और ये vasa efferentia ये यहाँ पर कोइल्ड होकर ये Testes के पिछली साइड में बैक साइड की तरफ क्या बनाती है, ऐसे लूप सा बना लेती है, उसके ऊपर पूरा गुच्छा सा बनाती है जिसको epididymis बोलते हैं। इसलिए हम बोलते हैं कि most long and coiled part of accessory ducts called epididymis. ये क्या करती है, जो Testes है इसको आगे चल के ये हमारी डक्ट आएगी, कौन सी अगली, अगली डक्ट आती है epididymis के बाद में, वो वास Vas deferens है। तो इसलिए हम बोलेंगे vasa efferentia, इधर Vas deferens, बीच में epididymis. तो हम बोलेंगे epididymis किसको, vasa efferentia को Vas deferens से कनेक्ट कर रही है, ठीक। कहाँ प्रेजेंट है ये Testes का अगला साइड है वेंट्रल, ये क्या है डोर, ये पोस्टी पोस्टीरियर मतलब पिछले वाला पोर्शन है ये वाला, ठीक है। ये डॉ <clears throat> anterior posterior back side जो है इसकी, तो बैक साइड की तरफ पोस्टीरियर साइड की तरफ जो है ये epididymis Testes के प्रेजेंट रहती है।
मेन जो इसका फंक्शन है, फंक्शन पूछ लेता है कि मेन जो है फंक्शन epididymis का क्या है, वो फंक्शनल मैच्योरेशन ऑफ स्पर्म, यानी कि स्पर्म प्रॉपर मैच्योर होगा, यानी कि उसमें फर्टिलाइजेशन करने की थोड़ी एबिलिटी आएगी। एक बार यहाँ आती है और एक बार वेजाइनल फ्लूइड के अंदर जब स्पर्म पहुँच जाता है तब उसके अंदर आती है फर्टिलाइजेशन करने की एबिलिटी। तो एक बार पहले यहाँ पर आती है। और epididymis के तीन पार्ट्स होते हैं, जैसा अभी देखा था हमने, हाईली कोइल्ड पोर्शन ऊपर का, कापोट बीच का लेस कोइल्ड पोर्शन कॉर्पस, और लीस्ट कोइल्ड पोर्शन कोडा। और कोडा epididymis के बाद में क्या शुरू हो जाती है, Vas deferens हो जाती है शुरू। Vas deferens जो है मस्कुलर डक्ट है। मस्कुलर का मतलब क्या है भाई, जो कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स कर सकती है। आपको पता है यहाँ से अब ये, ये बाहर की तरफ है, ये बाहर है, मान लीजिए ये पूरा पूरा क्या है, Scrotum है, दो Testes है यहाँ पर। तो इस तरीके से ये, ये जो Vas deferens है क्या करेगी, ये ऊपर की तरफ चढ़ेगी। ऊपर क्या होगा यहाँ पे हमारे, यहाँ पर एब्डोमेन होगा, तो एब्डोमेन के अंदर जाएगी, तो एब्डोमेन के अंदर जाना है इसको, ठीक है। और इसी के अंदर से क्या है, स्पर्म भी जाएंगे। तो ये क्या करती है, मस्कुलर होती है, तो मस्कुलर क्या करती है, मस्कुलर, मस्कुलर ट्यूब है, मस्कुलर डक्ट है Vas deferens, इसलिए क्या करेगी, जो, अ, मूवमेंट की वजह से स्पर्म क्या करेंगे, ऊपर की तरफ जाएंगे। तो इसलिए हम इन सब में मस्कुलर डक्ट यही है, इसके अलावा नहीं है। ये क्या करती है, ascend to the abdomen cavity, यानी कि ये, ये चढ़ के ऊपर कहाँ चली गई, ये वापस चढ़ के, जैसे हमने कहा कि ये एब्डोमेन है हमारा, ये Scrotum है, तो यहाँ Testes हैं, Testes से हमारी क्या निकली, Vas deferens ऐसे निकली है, इस तरह से ऊपर जाएगी। और यहाँ पर हमारे क्या है भाई, किडनी है इधर, यूरेटर है, ब्लैडर है, ऐसे होते हुए। और ये क्या है यहाँ से, ये Penis है जिसमें से Urethra है, तो यहाँ से आते हुए निकलते हुए इस तरह से बाहर आएगी, यानी कि एक बार ये ऊपर जाएगी, ऊपर से फिर वापस आई कनेक्ट होते हुए। तो ये है Vas deferens को थोड़ा और डिटेल में देखते हैं अच्छे से। देखिए Testes से जब Vas deferens इस तरह से असेंड होके ये एब्डोमेन एरिया में आ गई, ठीक है, तो यहाँ से आते हुए क्या करती है, एक लूप बनाती है। ये क्या है अपना, ये, ये जो है ये यूरेटर है, एक इधर का और एक इधर का। इसके ऊपर क्या बनाती है, एक लूप बनाते हुए आती है ब्लैडर के ऊपर, यूरिनरी, ये आर्टरी यूरेटर और ब्लैडर के ऊपर से होती हुई। और यहाँ पे आके थोड़ा सा क्या दिख रही है आपको, देखो थोड़ा सा चौड़ी हो चुकी है, वाइड हो गया, इधर ये इधर ये। इस वाइडर पोर्शन को क्या बोलते हैं, एम्पुला। ये क्या है, wider part, wider part of vas deferens, vas deferens. देखिए एक तो स्पर्म कुछ टाइम के लिए स्टोरेज epididymis में होता है, लगभग अप टू ए मंथ, एक महीने के आसपास। उसके बाद में कुछ टाइम के लिए स्पर्म Vas deferens में स्टोर होता है, वो भी उसके एम्पुला वाले रीजन में। आपको कहीं पर भी बायोलॉजी के अंदर एम्पुला वर्ड अगर दिखाई देता है तो आपको समझना है किसी भी ट्यूब का जो चौड़ा पोर्शन है, वाइड पोर्शन है, वहां पर आपको वर्ड एम्पुला यूज करना है। वो एम्पुला यहाँ पर भी दिखाई देगा, जब ब्रेस्ट पढ़ेंगे, मेमोरी ग्लैंड्स पढ़ेंगे, वहां पर भी आपको एम्पुला वर्ड दिखाई देगा। तो एम्पुला वर्ड जहां पर भी वर्ड आएगा इसका मतलब वो किसी ना किसी डक्ट का वाइड पोर्शन होगा। अब यहाँ से आने के बाद में जो एम्पुला है, एम्पुला के साथ में यहाँ से इधर की साइड में एक ग्लैंड है, इधर की साइड में दूसरी ग्लैंड है। ग्लैंड पढ़ेंगे ना अभी, तो Seminle vesicle है दोनों साइड में। ये क्या करती हैं, जुड़ती हैं और अपना सीक्रेशन क्या करती हैं, इसमें डाल देती हैं। भाई ऊपर से क्या आ रहा है, Testes से होते हुए क्या आ रहा है, स्पर्म आ रहे हैं, और स्पर्म और ये इधर से ये फ्लूइड आएगा, दोनों मिलके क्या यहाँ पर आने के बाद में ये सीमेन बनाने की तैयारी होगी। तो यहाँ से जो डक्ट यानी कि जो Seminle vesicle और इधर से ये सेमिनल ये Vas deferens और Seminle vesicle जो जुड़ जाती है, तो ये जो डक्ट बनती है, ये वाली डक्ट, इसको बोलते हैं Ejeculatory duct. एक वर्ड होता है इजैकुलेशन। इजैकुलेशन का मतलब होता है कि जब सीमेन Penis से एक प्रेशर के साथ में बाहर निकलता है उसको इजैकुलेशन बोलते हैं, और उसी के ऊपर पे डक्ट का नाम है Ejeculatory duct. अब इस Ejeculatory duct के बाद में हम देखते हैं अगली डक्ट जो शुरू होती है, ये जो मोटी सी दिखाई दे रही है आपको पूरी पूरी, ये भी एक डक्ट है जो यहाँ से शुरू होके ये यहाँ तक पूरी जा रही है। ये पूरा का पूरा पोर्शन क्या है, ये Urethra है। बस बात ये आती है कि इतना Urethra, ये वाला जो Urethra है, जो ये वाला जो पार्ट है क्या है हमारी प्रोस्टेट ग्लैंड है ये। तो प्रोस्टेट ग्लैंड के एरिया में जितना हमारा Urethra आ रहा है इसको क्या बोलते हैं, इसको प्रोस्टेटिक, प्रोस्टेटिक Urethra कहेंगे। जब Urethra हमारी ये Penis है, ये क्या है अपना Penis, Penis के अंदर कहीं कोई Penis बोलता है, कोई Penis बोलता है, तो Penis के अंदर का जो Urethra है, ये जो Urethra जो Penis के अंदर आ रहा है, इसको हम बोल सकते हैं पेनाइल Urethra है, Urethra ही। बस प्रोस्टेट ग्लैंड के आसपास का जो है उसको प्रोस्टेटिक Urethra, Penis के अंदर का जो Urethra है उसको पेनाइल Urethra है, पूरा Urethra ही। तो यहाँ से आने के बाद में Ejeculatory duct किसमें ओपन हो जाती है, Ejeculatory duct इस Urethra में ओपन हो जाती है। और Urethra के बाद में यहाँ से इस Urethra में देखिए ये, ये मटर के दाने के जैसे साइज की जो ग्लैंड है, bulbourethral gland या फिर Cowper's glands, ये होती है जो अपना सीक्रेशन इसमें डालती है। उसके बाद में यहाँ पे आता है, साथ में इसी से पहले क्या होता है, इसी में हमारा जो प्रोस्टेट ग्लैंड का जो सीक्रेशन वो भी इसमें मिल जाता है। यानी कि हमने क्या कहा कि, कि Testes से आए स्पर्म, फिर यहाँ से सीक्रेशन आया Seminle vesicle का, फिर उसके बाद में सीक्रेशन आएगा प्रोस्टेट ग्लैंड का, प्रोस्टेट ग्लैंड का सीक्रेशन, Seminle vesicle का सीक्रेशन, और साथ में ही आ जाएगा ये हमारा bulbourethral gland का सीक्रेशन। हालांकि इजैकुलेशन होने से कुछ दो चार सेकंड पहले bulbourethral gland का सीक्रेशन बाहर ड्रॉप्स की फॉर्म में निकल जाता, उसके बाद में प्रॉपर जो आता है पीछे से आता है। यानी कि हम कह सकते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड का सीक्रेशन, Seminle vesicle का सीक्रेशन और Testes से आए हुए स्पर्म, ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं, ये तीनों मिलके सीमेन बनाते हैं।
ठीक है, सीमेन बनाते हैं। और सीमन निकलने के कुछ दो चार सेकंड पहले Bulbourethral ग्लैंड सीक्रेशन करती है, क्योंकि ये Urethra है, Urethra से सेम यूरिन भी आएगा और यूरिन क्या होता है, एसिडिक होता है, तो पाथ एसिडिक हो जाता है, तो ये Bulbourethral ग्लैंड एल्कलाइन सीक्रेशन यहाँ पे निकालती है, जिसकी वजह से पाथ न्यूट्रलाइज हो जाए और यहाँ से नॉर्मली फिर ये Penis का स्ट्रक्चर अभी देखेंगे ही हम। फिर बाद में क्या है, यहाँ से यूरेथ्रल मीटस, ये जो ओपनिंग है Urethra की, यहाँ से सीमेन बाहर आ जाता है। तो ये थी हमारी Accessory glands और डक्ट्स। तो डक्ट्स में आपको याद रखना Vas deferens एक मस्कुलर डक्ट है, ये ध्यान रखना है। दूसरी बात क्या है कि पहली बार मैच्योरेशन जो होता है स्पर्म का, फंक्शनल मैच्योरेशन जो होता है epididymis में होता है, यानी कि एक मंथ के आसपास तक तो epididymis में स्टोर रह सकता है स्पर्म। दूसरे कुछ टाइम के लिए Vas deferens में भी स्टोर रहता है, जब तक कि बाहर ना निकले तब तक Vas deferens में रहता है, वो भी उसके एम्पुला वाले पार्ट में। तो एम्पुला कैसा है, वाइड पोर्शन है, ठीक है। Testes का प्रोडक्ट स्पर्म, Seminle vesicle का प्रोडक्ट और Prostate ग्लैंड का प्रोडक्ट यानी फ्लूइड, ये तीनों मिलके सीमेन बनाते हैं, ठीक है। ये तो थी हमारी Accessory ducts. अभी बात करते हैं Accessory glands. Accessory glands में हमारी तीन टाइप की ग्लैंड्स है। देखिए ग्लैंड्स क्या करती है, Testes ने स्पर्म रिलीज किया, स्पर्म बनाया, और स्पर्म खाली जाके फर्टिलाइज नहीं कर सकता, खाली पहुंच नहीं सकता फीमेल ट्रैक्ट के पास में, ना ही वो लिविंग स्टेट में रह सकता है बिना खाली अपने आप। साथ में उसको न्यूट्रिटिशियस फ्लूइड चाहिए जो उसको न्यूट्रिशन दे सके, उसको मूवमेंट कराने में हेल्प करा सके। तो मीडियम जो तैयार करता है, जो फ्लूइड तैयार करता है, वो Accessory glands करती है हमारी। मेनली तीन टाइप की है। एक है हमारी Seminle vesicle, अभी आपने डायग्राम में देखा था Seminle vesicle कहाँ है, जो वो एम्पुला वाला पार्ट था Vas deferens का, उसके दोनों साइड में, यानी कि दो होती है हमारी। क्या करती हैं, secrete transparent jelly like substance, यानी चिपचिपा है, लगभग 60 टू 70% पार्ट सीमेन का बनाती है। अब सीमेन अगर आपको नहीं पता तो सीमेन क्या है, सीमेन होता है मेल रिप्रोडक्टिव फ्लूइड, जो मेटिंग के दौरान मेल की बॉडी से Penis के थ्रू बाहर निकलता है। इस, इसको रिप्रोडक्टिव फ्लूइड बोलते हैं क्योंकि एक तो ये वाइट या बोले के चिपा रहता है जिसके अंदर स्पर्म रहते हैं। स्पर्म क्या होते हैं, सेक्स सेल्स। इसी की वजह से क्या फीमेल्स में प्रेगनेंसी होती है, जो एग है वहाँ पे फर्टिलाइज होता है। तो ये क्या है, ये सीमेन इसको बोलते हैं। स्लाइटली एल्कलाइन है, एल्कलाइन मतलब ये तीनों जितने भी इसके सीक्रेशन तीनों ग्लैंड्स के, वो सब एल्कलाइन होते हैं, क्योंकि सेम पाथ से निकलना है भाई, Penis के थ्रू बाहर निकलना है। Penis में क्या है, Urethra है। Urethra जो मेल्स के अंदर हम देखते हैं तो Urethra कॉमन पासेज है सीमेन के लिए भी, यानी कि मेल रिप्रोडक्टिव फ्लूइड के लिए भी और यूरिन के लिए भी सेम है, इसलिए क्या बोलते हैं, यूरोजेनिटल ट्रैक्ट कहा जाता है इसको। यूरो यूरिन जेनिटल मतलब रिप्रोडक्टिव फ्लूइड, एक ही रास्ते से स्पर्म भी बाहर आने हैं, उसी रास्ते से यूरिन भी बाहर आना है। और यूरिन रहता है एसिडिक, तो पाथ एसिडिक रहता है, तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए रिप्रोडक्टिव फ्लूइड जो है हमारा, चाहे इसका फ्लूइड है, इसका है, इसका है, उन सबको एल्कलाइन होना पड़ता है, यानी कि हल्का सा बेसिक होना पड़ता है, जिससे पाथ न्यूट्रलाइज हो जाए और इस स्पर्म पे कोई निगेटिव इफेक्ट ना पड़े। तो इसलिए बोला इसके एल्कलाइन होता है। रिच इन फ्रक्टोज। फ्रक्टोज क्या होता है? फ्रक्टोज ये कार्बोहाइड्रेट है, मोनोसेक्राइड है, जो कि क्या करता है, स्पर्म के लिए फ्यूल का काम करता है, एनर्जी देने का काम करता है। अब देखिए फ्रक्टोज जो है पूरी बॉडी के अंदर सिर्फ सीमेन के अंदर ही बनता है, यानी कि हमारी Seminle vesicle ही इसको बनाती है, पूरी बॉडी में और कहीं हमारे फ्रक्टोज नहीं बनता है। इसीलिए जो रेप केसेस होते हैं वहाँ पर जब फीमेल का, किसी लेडी का मेडिकल टेस्ट होता है तो वहाँ पर जो <clears throat> सीमन के जो सैंपल चेक किए जाते हैं उसमें फ्रक्टोज की टेस्ट किया जाता है, क्योंकि फ्रक्टोज सिर्फ सीमन में मिलता है ह्यूमन बॉडी के अंदर, इसके अलावा और कहीं नहीं बनता है। और उसको भी 48 आवर्स के अंदर अंदर करना पड़ता है और पानी का कांटेक्ट नहीं होना चाहिए उस टाइम तक, यानी कि ना जो नहाना वगैरह है वो सब ना हो। तो हम कहते हैं कि जो सीमेन के अंदर ही फ्रक्टोज मिलता है। रेप केसेस में जो टेस्ट होता है वहाँ पर फ्रक्टोज की जांच की जाती है, ठीक है। फ्यूल है, फिब्रिनोजन होती है। फिब्रिनोजन एक प्रोटीन है जो कि क्या करती है, उसको स्पर्म की मोटिलिटी को थोड़ी देर के लिए कंजर्व करके रखती है कि जो कि वेजाइना के अंदर जाके वो पूरी तरह से अपनी जो कंजर्व एनर्जी है उसको वहाँ पे जाके यूज़ कर सके। यहाँ पर यानी कि ये क्या करता है, इसकी वजह से सीमेन के अंदर जो स्पर्म है उसकी मूवमेंट जो है फंसी सी रह जाती है। जैसे हम बोले कीचड़, आप पानी के अंदर अगर तैरते हो या कीचड़ के अंदर तैरते हो तो आसानी से पानी के अंदर तैर सको, कीचड़ के अंदर आप अच्छे से मूव नहीं कर पाओगे। तो ऐसा ही फिब्रिनोजन क्या है, वो मीडियम तैयार कर देती है जिसकी वजह से स्पर्म वहाँ पर अच्छी तरह से मूवमेंट नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से उसकी एनर्जी कंजर्व रहती है। और वेजाइना में जाके दूसरे केमिकल्स मिलके जो हैं उसको, उसके उस मीडिया को क्या करते हैं, थोड़ा सा पतला कर देते हैं, जिसकी वजह से वो स्पर्म अच्छे से मूव कर सकता है वहाँ पे। इसके अलावा दूसरी हमारी प्रोस्टेट ग्लैंड है जो कि यूरिनरी ब्लैडर के नीचे हमने देखी थी अभी। ये मिल्की थिक स्टिकी फ्लूइड रिलीज करती है, 60 से 70% ये है, बाकी का जो है 30% के आसपास ये सीमेन का पार्ट बनाता है। ये स्पर्म के सर्वाइवल में हेल्प दोनों ही करते हैं वैसे तो, ठीक है। और मेनली क्या है कि जब वेजाइना के अंदर स्पर्म पहुंचते हैं तो वहां पर उनके सर्वाइवल में हेल्प ये मेनली प्रोस्टेट ग्लैंड का फ्लूइड करता है। इसमें भी सिट्रिक एसिड, कैल्शियम फॉस्फेट ये चीज़ें हो सकती हैं। और <clears throat> Bulbourethral है ये दोनों साइड पे, either side of the urethra, वहाँ पर मटर के पी जो शीट्स होते हैं, मटर के दाने के शेप के यहाँ पर ये मिलते हैं, जो क्या करती हैं ट्रांसपेरेंट, ये भी एल्कलाइन फ्लूइड रिलीज करती है, जिसकी वजह से जो मेटिंग होती है उस टाइम पर वेजाइना में लुब्रिकेशन का काम करे, जिससे इंसर्शन जो है आसानी से हो सके। साथ में जो एसिडिटी जो है Urethra की, उसको भी ये भी न्यूट्रलाइज करता है, क्योंकि ये भी एल्कलाइन है। तो ये थी हमारी तीनों जो Accessory glands हैं। अब नॉर्मल अगर आपके एग्जाम में आता है तो ये तो देखो मैंने डिटेल में बताया पूरा आपको। नॉर्मल अगर ग्लैंड्स के बारे में आता है, नॉर्मल एक दो लाइन लिखनी है तो आप पूरा पूरा सबका तीनों का निचोड़ क्या लिख सकते हैं वो आपके सामने स्क्रीन पे आ रहा है। ये आप आंसर नॉर्मली छोटे तौर पर तीनों को कंबाइंड फॉर्म में लिख सकते हैं। अभी लास्ट में हम बात करते हैं External Genitalia, जो कि है सिंगल Penis या penis. Male external genitalia, इसमें आता है हमारा Penis, जो कि है इरेक्टाइल कॉपुलेटरी ऑर्गन। इसको अगर हम बोले तो ये क्या है, इरेक्टाइल कॉपुलेटरी ऑर्गन। कॉपुलेटरी का मतलब है सेक्सुअल इंटरकोर्स, यानी कि इंटरकोर्स यानी मेल जो वेजाइना है उसमें जब पेनिट्रेशन होता है तो यही एक और वो ऑर्गन है जो फीमेल ट्रैक्ट के अंदर, वेजाइना के अंदर एंटर करता है और वहाँ पर जाकर सीमेन को डिस्चार्ज करता है। सीमेन को डिस्चार्ज करने की प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इंसेमिनेशन बोलते हैं, इंसेमिनेशन। इसलिए बोलते हैं इसका मेन काम क्या है, स्पर्म को ट्रांसफर कराना है, जो मेन फंक्शन है इसका, इसी को हम बोलते हैं transfer of sperm from male body to the female tract, genital tract is called insemination. तो ये इसको देखते हैं तो स्पेशल टाइप के टिश्यूज का बना होता है। एक्चुअली में यहाँ पर क्या होते हैं, तीन हमारे टिश्यूज रहते हैं, तीन टाइप के आ, इसमें टिश्यू दिखाई देते हैं। एक तो होता है कॉर्पोरा, वैसे अगर इसको डिटेल नहीं है फिर भी मैं यहाँ लिख देता हूँ इसको, Corpora cavernosa और कॉर्पोरा स्पोंजियोसा। ठीक है, ये चीजें रहती हैं इसके अंदर, हालांकि आपको इनको पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पर हम देखते हैं ये तो रहा हमारा, ये क्या है, ये तो Urethra है, ठीक है, सेम टिश्यू आ रहा है, यही आगे चल के क्या आता है, बल्ज हो जाता है। अगर साइड से इसको देखते हैं तो साइड से आपको ऐसे आप समझ सकते हो कि ये इस तरीके से है, ठीक, ये इस तरीके से है, और साइड में आप देखो ये दो टिश्यू आपको दिखाई देते हैं ऐसे, इसके बीच से क्या निकल रहा है हमारा, Urethra निकल रहा है। तो ये पूरा पूरा टिश्यू है जो आगे चल के क्या है, पूरा पूरा फैल जाता है। ये फैला वाला जो पोर्शन है ये Glans penis कहलाता है, Glans penis जो कि सेंसिटिव यही है।
सेंसिटिव यही पार्ट होता है, यानी कि जो मेल जो इजैकुलेट होता है वहां पर जब एक्साइटमेंट मेल को होता है तो ये यही वाला पार्ट है जो सेंसिटिव, बाकी पार्ट सेंसिटिव नहीं होता, ग्लैंस जो है वो सेंसिटिव पार्ट होता है। इसी के बीच से Urethra खुल आता है और जहां पर खुलता है इसको बोलते हैं यूरेथ्रल मीटस, यूरेथ्रल मीटस कहते हैं। ये ओपनिंग है Urethra की जिससे यूरिन और सीमेन बाहर आता है। इसी के ऊपर एक लूज कवरिंग होती है, मूवेबल स्किन होती है, इसको बोलते हैं foreskin या prepuce, foreskin या prepuce. इसको नॉर्मली जब पीछे की तरफ करते हैं, ये थोड़ा पीछे करते हैं या इरेक्टाइल पोजीशन में होता है, तो ये जो foreskin है ये Glans penis के ऊपर से हट जाती है, ठीक है, यहाँ से हट जाती है इसके ऊपर से इस, और ये हटने के बाद भी ये इस जगह पे, इस जगह पे जुड़ी हुई रहती है यहाँ पर, ठीक है, हटने के बाद भी ये इस जगह पर यहाँ पे जुड़ी हुई रहती है foreskin। और इस स्किन के अंदर ही क्या होती है, कुछ प्रीप्यूशियल ग्लैंड्स होती हैं, प्रीप्यूशियल ग्लैंड्स होती हैं जो एक सीक्रेशन रिलीज करती हैं, स्मेग्मा, स्मेग्मा, उसी की वजह से इसमें स्मेल आती है और थोड़ा सा लुब्रिकेशन भी यहाँ पे रहता है, इसलिए रेगुलर जो है साफ सफाई जो है, जो है यहाँ पे हाइजे, जो हाइजेनिक प्रैक्टिस यानी साफ सफाई रहनी चाहिए, वरना यहाँ पे इन्फेक्शन भी हो सकता है। और कहीं कहीं पर क्या करते हैं, देखो जो ये जो आगे की जो स्किन है, जो foreskin है, करते हैं इसको सर्जिकली इसको रिमूव कर देते हैं, जिसको सर्कमसीजन कहते हैं। आर्टिफिशियली इसको रिमूव करते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, सर्कमसीजन, सर्कमसीजन इसको बोलते हैं, ठीक है। इसको रिमूव करने की जो प्रैक्टिस है, आगे से इसको हटा देते हैं foreskin को, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा जो है ये Penis का था, इसको आप शाफ्ट बोल सकते हो पूरे को, ठीक है। और ये अगला जो पोर्शन है इसको ग्लैंस बोलते हैं, ग्लैंस इसमें से पूरे में से Urethra आएगा, ठीक। और इनमें जब नॉर्मल पोजीशन में होता है तो Penis छोटे साइज का होता है और हैंगिंग पोजीशन में ढीला डाला रहता है, लेकिन जब पेनिट्रेशन के टाइम पे या सेक्सुअल एक्साइटमेंट के टाइम पर जो है इसके मसल्स के अंदर यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ब्लड भर जाता है, ठीक है, इन टिश्यूज़ में ब्लड भर जाता है, जिसकी वजह से जो Penis है वो इरेक्शन पोजीशन में आता है, यानी कि लंबा और हार्ड हो जाता है, जिसकी वजह से पेनिट्रेशन में, वेजाइना में पेनिट्रेशन में आसानी होती है, हेल्प मिलती है, ठीक है। तो ये था इसके बारे में। हल्का सा भी देख लेते हैं कि स्पर्म के से रिलेटेड, सीमन से रिलेटेड कुछ दो तीन टर्म्स हैं, उनको देख लेते हैं, फिर इसको ख़त्म करते हैं। नॉर्मल सीमन के लिए हम क्या बोलते हैं कि सीमन क्या है, स्पर्म्स हैं और जो हमारी एसेसरी रिप्रोडक्टिव ग्लैंड्स हैं, prostate glands, seminal vesicle, उनका फ्लूइड मिक्स होके जो है सीमन बनता है। इसको रिप्रोडक्टिव फ्लूइड भी हम कहते हैं सीमन को।
नॉर्मल स्पर्म काउंट जो होता है, normal sperm count for reproduction, यानी कि बच्चा पैदा करने के लिए कितना स्पर्म नॉर्मल होना चाहिए, तो बोला है कि 20 मिलियन कम से कम और मैक्सिमम अपना कितना 120, तो 120 टू 120 मिलियन पर एमएल, पर एमएल की बात की है। और एक बार इजैकुलेट में ह्यूमन क्या करता है, 3 टू 4 एमएल क्या करता है, इजैकुलेट निकालता है। यानी कि आप क्या कर सकते हो, 3 टू 4 जितना भी निकलता है ये पर एमएल का है, उससे मल्टीप्लाई करके ओवरऑल आ जाता है। यानी कि अगर 100 मिलियन आता है तो अगर 4 एम एल इजैकुलेट आता है तो 400 हो गया, 3 आता है तो 300 हो गया। इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हो। ओलिगोस्पर्मिया यानी कि जब 20 मिलियन पर एमएल इस स्पर्म काउंट जो है इससे कम होगा तो उसको ओलिगोस्पर्मिया बोलते हैं। रिप्रोडक्शन बच्चा पैदा करने में कठिनाई होती है, मुश्किल होता है। एजोस्पर्मिया यानी कि या तो है ही नहीं, नील हो गया है स्पर्म, या फिर लगभग स्पर्म काउंट बहुत ही ज़्यादा कम है, वो नील के बराबर ही है, तो ऐसे केसेस में बच्चा पैदा नहीं हो सकता। बच्चा पैदा होने के लिए क्या देखो, नॉर्मल नॉर्मली क्या करता है, अगर हम अगर ह्यूमन को देखें तो लगभग twenty two two hundred to three hundred जो है मिलियन स्पर्म्स जो है एक बार एक इजैकुलेट में ह्यूमन निकालता है, ठीक है। और इसमें से भी अगर हम देखें तो 60% स्पर्म का क्या होना चाहिए, नॉर्मल शेप होनी चाहिए, और लगभग इसमें से भी 40% जो है बहुत तेज़ी से वाइक्रस मोटिलिटी यानी कि मूवमेंट उनकी अच्छी खासी होनी चाहिए। स्पर्म जो होता है, ठीक है, बहुत तेज़ी से मूव करने चाहिए, तभी नॉर्मल जो है फर्टिलिटी यानी कि बच्चा आराम से पैदा तभी हो सकता है। इसको रिप्रोडक्टिवली हेल्दी हम उस मेल को कहेंगे। ये था हमारा male reproductive system. होप आपको अच्छा लगा हो, समझ में आया हो। कोई भी अगर डाउट हो, कोई दिक्कत आई हो तो आप कमेंट करें, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। Thank you.